पंजाबी एकेडमी चैनल विच आप सब्दा एक वार फिर तो स्वागत है इस तो पहला कि आप जी वीडियो देखो मैं आप जी नू बेंती कर दी हां कि नवियां वीडियो प्रापत करन लई साड़े चैनल नू सब्सक्राइब करो ते नाल ही बेल आइकन दे बटन नू दबाओ अगर वीडियो अच्छी लगे ते लाइक शेर जरूर करो आज दा साड़ा टॉपिक है दस्मी जमादी पुस्तक साहित माला विच्चों गुर्मत का विच दर्ज श्रिगुर अर्जन देवजी दी बानी मिठ बोल्डा जी हर सज्जन इस दी असी आज परसंगस्यत व्याख्या करांगे उन असी सब्तों बैला श्रिगुर अर्जन देवजी बारे महत्तपुन जानकरी हासल करांगे श्रिगुर अर्जन देवजी सिखां दे पंजवे गुरु होई हन आपदे पिता श्रिगुरु रामदा जी अते माता बीबी पानी जी सन आपदा सुबा निमर्ता, मिठास, पर्या अते सेवा पावनाल परपूर सी गुरु रामदा जी ने अपने वड़े पुत्रां दोवदेरे योग समधियां आपनू गुरुगद्धी दित्ती श्रिगुरु अर्जन देव जी ने अमरे सर विच श्री हरमंदर साबदी ने एक मुसल्मान फकीर साई मिया मीर पासों रखवाई आपने श्रिगुरु गरंद साबदी संपादना किती उन्ना सारे गुरुआ दी बानी संग्रया करणतों इलावा हिंदोस्तान परदे संता, महापुर्शा, पगता दे विचारा नूवी अकठेया किता श्रिगुरु गरंद साहे विच आप दी सब्तों वद बानी दर्ज है आप दी सब्तों वद पड़ी जानवाली रचना सुखमनी है श्रिगुरु अर्जन देव जी ने अपने कुर्बान नहीं देखे तार में खेतर विचिक नमी पिर्त पाई जिसने सिख्धी नू सदा सदा लई अमर कर देता हून असी श्रिगुरु अर्जन देव जी दी बानी मिट बोल्डा जी हर सज्जन इस दा दियान करांगे फिर उस्तों बात असी इस दी पर सांकसत व्याक्या थे कोशन अंसर करांगे सब्ते पहलना असी इस दा दियान करांगे मिट बोल्डा जी हर सज्जन मिठ बोलना जी हर सज्जिन स्वामी मोरा हो संबल थकी जी हो कदे न बोले कोरा कोडा बोलना जाने पूरन पगवाने ओगन कोना चितारे पतीत पावन हर बिर्द सदाए इक तिल नहीं पन्ने काले कटकडवासी सर्मनिवासी नेरे ही ते नेरा नानक दास सदा सरनागत हर अमरित सज्जन मेरा हो बिसम पई जी हर दर्शन देख अपारा मेरा सुंदर स्वामी जी हो चर्न कमल पगछारा प्रभ पेकत जीवा ठंडी थीवा तिस जेवड अवर न कोई आद अंतमद प्रभ रवया जल्थल महल सोई चर्न कमल जप सागर तर्या पवजल उतरे पारा नानक चर्न पूरन परमेशर तेरा अंतना पारा वारा हुन असी इसदी प्रसंग्षत व्याख्या करांगे लेकिन उस तो पहला असीम इसदी अखे शब्दा दियर्थ देख लेने हां मिठ बोलना मिठे बोल बोलन वाला मोरा मेरा हौं मैं कोडा कोडा बोलना जाने बोलना नहीं जानदा ओगन को कोई वी ओगन चितारे चेते रखदा पतीत पावन विकार्यानों पवित्तर करनवाला बिर्द मुड कदीमा दा सुबा सदाई अखवोंदा है तिल पर वी पन्ने व्यर्थ जानदन्दा काले किती मेंटनू नेरे ते ही नेरा बहुत ही नेडे सरनागत शरनविच रेंदा हां अमरित आत्मिक जीवन देन वाला तरसंग एक आप टोटा साहित माला पुस्तक विच दर्ज शिरिगुरु अर्जन देवजी दी बानी मिट बोल्ला जी हर सज्जन विच्चों लिया गया है इस बाने विच गुरु जी ने मालक प्रबु दे गुना दी महमा गाई है व्याक्या मिठ बोल्ला जी हर सज्जन स्वामी मेरा इस विच गुरु जी फर्मों देहान के हे पाई मेरा मालक प्रबु मिठे बोलन वाला प्यारा मित्तर है हो संबल ठकी जी हो कदे न बोलो कोरा प्रबु जी फर्मों देहन गुरु जी फर्मों देहन की हे पाई मैं चेते करकर के ठक गई हां कि उज्जा कदे कोडा बोल बोलिया याद आ जावे पर नहीं ओ कदे भी कोडा नहीं बोलदा कोडा बोलना जाने पूरन पगवाने ओगन कोना चितारे गुरु जी फर्मों देने हे पाई मेरा प्रबु गुना नाल पर पूर हैं ते ओ कोडा बोल बोलना ही नहीं जान दा क्यूंकि ओ साड़ा कोई ओगन चेते ही नहीं रखदा पतीत पावन हर बिर्द सदा एक तिलना पन्ने काले इस विच गुरु जी फर्मों देने हे पाई मेरा मालक प्रबु ओता विकारियानू पवित्तर करन वाला है ए उस दा मुड कदीमा दा सुबादस्या जान दा है ओ किसे दी कीती कालक माई नू विर्थ नहीं जान दिन दा कट-कट वासी सर्वनिवासी नेरे हीते नेरा गुरु जी फर्मों देने कि हे पाई मेरा सज्जन प्रबु हार इक शिरीर विच वस्दा है पाब की ओ सारे जीवां विच वस्दा है ते हार एक जीवदे बहुत ही नेरे वस्दा है नानक दा सदा शर्नागत हर अमरित सज्जन मेरा गुरु जी फर्मों देहन कि दा सदा उस दी शर्ण विच प्यार रहन्दा है क्योंकि सज्जन प्रबु में नू आत्मिक जीवन देन वाला है हुनिस पैरे विच असी परसंग पिशले वाला ही लिखांगे लेकिन अक्षे शब्दा दे अर्थ देख लेने हूं मैं विसम हैरान दर्शन पारा ब्यंत दर्शन करनवाला चरन कमल पग चारा केवल फुल वरगे सोने चरना दी तूड देखत वेखना ठंडी शांत चित तीस जेवड उस जिन्ना वड़ा आद संसार्दे शुरू विच अंत संसार्दे अंत विच मद संसार्दी हो दे विचकार चल पानी थल तर्ती महेल अकाश पारावर उर्ला परला बन्न उनसीज दी व्याख्या करांगे हो बिसम पाई जी हर दर्शन देख अपारा इस विच श्री गुरु अर्जन देव जी फ्रमोंदे हन की हे पाई उस ब्यंत प्रमात्मा दा दर्शन करके मैं हरान हो रही हाँ मेरा सुन्दर स्वामी जी हो चरन कमल पग छारा गुरु जी फ्रमोंदे हन की ओ मेरा सोना मालक है ते मैं उस देख चरना दी तूड हाँ प्रभ पेकत जीवा ठंडी थीवा तिस जेवड अवरना कोई हुन गुरुजी फर्मोंदे हन कि उस परमात्मा दा दर्शन कर देया मेरे अंदर जिन्द जान पै जान दी है ते मैं शांत चित हो गई हा मेरे लिए उस दे ब्राबर दा होर कोई भी नहीं है आद अंतमद प्रभ रविया जल्तन में है अल सोई गुरुजी कहन दे हन हे पाई कि संसार्दे रंब विच्वी ओही है संसार्दे अंत विच्वी ओही होवेगा ते इसे वेले वी ओही है पाने विच, तर्ती विच, अकाश विच, सब ताई ओही वस्दा है चर्ण कमल जपसागर तर्या पवजल उतरे पारा गुरुजी फरमौदे हन कि हे पाई उस दे सोने चर्णादा त्यान करके ही जीव संसार्द समुंदर्तों तर जानदा है पाववसागर्तों पार हो जानदा है नानक शरन पूरर परमेशर तेरा अंत्रा पारा वार गुरुजी फर्मोंदे ने की हे पूरन परमेशर इसे लिए मैं तेरी शरन विच आया हां मैं तेरी हस्ती दा उर्ला परला बनना नहीं लब सकदा ते मैं तेरी हस्ती दा आंत नहीं पा सकदा हुन अगे असी मिठ बोलडा जी हर सज्जन करतादा केंद्री पाव करांगे केंद्री पाव मालक प्रबूदा सुबा बड़ा मिठा है ओ सार्या विच वजदा है ते सबनु आपमिक जीवन देर वाला है उजदा दर्शन करके जीवनु शान्ती प्रापत हुंदी है ओ हर्था वजदा रजदा है ते उजदा त्यान तरके ही मनुक संसार्स मुंदरतों तर जान्दा है पाव की पवसागरतों तर जान्दा है हुन असी इस दे वस्टोन इस्प्रेशन करांगे इत्थे मैं दसना चौंदी हां कि कल तुद अपन तू मेरा पिता तू है मेरा माता दे कविता दे very short question कीते सन उना कोशना विच्चों कई कोश्चन इस कविता ना भी related हन इसलिए तुसी description विच मेरियो वीडियो ते क्लिक करके उस सारे कोश्चना नो देख सकते हो जो की शिरुगर रजन दिव जी ना related हन अगे हुना अपना question कर देए इस दी मिठ बोल्ला जी हर सज्जन बानी विच गुरु जी ने सज्जन प्रबुदा की गुंद स्या है उत्तर मिठ बोल्ला सरव्यापक विकार्यानू पवित्तर करनवाला ते आत्मिक जीवन दाता अगे second question मिठ बोल्ला सरव्यापक विकार्यानू पवित्तर करनवाला आत्मिक जीवन दाता कौन है अगला question परमात्मा विकार्यानु डैश करनवाला है उत्तर किया पवित्तर सरब गुनानाल पर पूर सज्जन प्रभु कदे डैश बोल नहीं बोल दा उत्तर किया कोडा अगेडी गुरु जी आकदे हन की मैं अपने सोने मालक दे चर्ना दी डैशा की यहां तूर तन्वाद